Hello everyone, welcome to our online platform. मैं नूरुस सलाम आपका स्वागत करता हूं और आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आज है 26 मई और 26 मई में एक घटना आपको देखने को मिलेगी। आज मैं सुबह का न्यूज़पेपर पढ़ा तो मुझे लगा कि ये चीज़ आप सबको बतानी चाहिए क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपके पेपर में आ सकता है। आज है superblood moon. अब superblood moon कब पड़ा ये पेपर में नहीं आएगा, लेकिन ये होता क्या है और इसके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसी पर एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा, पूरा देख लीजिएगा। ये आपके GEOGRAPHY का एक फिनोमिना है जो पेपर में अक्सर पूछा जाता है और जब इस तरह की कोई घटना होती है तो 100% आता है पेपर में। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर उसमें जुड़ सकते हैं और कनेक्ट हो सकते हैं हमसे। तो चलिए आज शुरू करते हैं superblood moon, है ना। superblood moon जो होता है वो क्या होता है? ये दो चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन होता है। जब लूनर एक्लिप्स होता है और सुपर मून होता है तो इन दोनों को मिलाकर हम बोलते हैं superblood moon. अब ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं इसको समझ लेते हैं। पहले हम देखते हैं लूनर एक्लिप्स। देखिए लूनर एक्लिप्स क्या होता है, जब सन, अर्थ और मून एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं तब मून अर्थ की शेडो में आ जाता है, तो इसको हम बोलते हैं लूनर एक्लिप्स। जैसा आप मेरे पीछे देख सकते हैं, आपको यहाँ पर सब दिखाई दे जाएगा, आप आराम से इसे देख सकते हैं। देखिए ये पूरा लूनर एक्लिप्स का दिखाया गया है, ये मून है, फिर उधर अर्थ है, फिर सन है, और स्ट्रेट लाइन में होते हैं। इनकी स्ट्रेट लाइन के फिनोमिना को बोलते हैं सिजगी, और इस कंडीशन में ही आपका लूनर एक्लिप्स होता है, इसे याद रखिएगा। ये जो ब्लू कलर का एरिया है वही डार्क एरिया होता है, यही लूनर एक्लिप्स का रीजन होता है, इसे याद रखिएगा। तो लूनर एक्लिप्स की जो कंडीशन है वो ये है जो पीछे बनी हुई है, आप उसे समझ सकते हो, देख सकते हो और अच्छे से जान सकते हो। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब थोड़ा सा इसकी टेक्निकल चीज़ों को देख लेते हैं। ठीक, अब देखिए कुछ इस तरह से हमारा रहता है पोजीशन, है ना। और आप जो मेरे ऊपर डायग्राम देख रहे हैं इससे आपको क्लियर हो जाएगा। देखो ये मून घूमते हुए आया ऐसे और इस तरह से इसने इसको ढक दिया, ठीक है। तो अब देखो लूनर एक्लिप्स का जो कंडीशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Lunar eclipse occur when the moon moves in the earth shadow, जब अर्थ की शेडो में आता है, ठीक है। और ये कब होता है? जब अर्थ, मून और सन एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं। स्ट्रेट लाइन में होने का मतलब क्या है? सिजगी की पोजीशन में से बोलते हैं। When earth, moon and, uh, sun are on straight line, this condition is known as syzygy, है ना। इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, फुल मून भी हो सकता है, न्यू मून भी हो सकता है, है ना। लेकिन आमतौर पर ये कंडीशन जो है ये फुल मून में ही अकर होती है। कब होती है? फुल मून में, इसे याद रखिएगा।
और आपका जो लूनर एक्लिप्स होता है कई तरह का, partial, semi partial, full moon, है ना। जो फुल लूनर एक्लिप्स होता है या टोटल लूनर एक्लिप्स होता है, इसको हम बोलते हैं ब्लड मून। जो आज होने वाला है वो आपका ब्लड मून है और इसमें जो सन होता है वो रेडिश कलर का हो जाता है because of reflection of light, है ना। और इसकी वजह से ये हमारे अर्थ की एटमॉस्फेयर में एकदम रेडिश कलर का दिखाई देता है। तो इस तरह के मून को हम बोलते हैं ब्लड मून। जब कंप्लीट लूनर एक्लिप्स होता है तो इसे हम बोलते हैं ब्लड मून। इसको ध्यान रख लेना बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये पेपर में पूछा जाता है। अब खास बात क्या है? खास बात यह है कि देखो लूनर एक्लिप्स तो की घटना तो आपको हमेशा देखने को मिल जाएगी, साल में एक दो तीन बार तक मिल सकती है, लेकिन ये टोटल लूनर एक्लिप्स है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब भी मून पूरी तरह से, देखो मून पूरी तरह से नहीं ढकता है, अगर आप देखेंगे तो मून पार्शली या फिर सेमी पार्शियल तरीके से ढकता है, लेकिन यहाँ पर ये पूरी तरह से कम्प्लीटली ढक गया है, इस वजह से इसको हम बोलते हैं ब्लड मून। और इसकी वजह से लाइट के रिफ्लेक्शन की वजह से मून हमें रेड कलर का दिखाई देगा, इसीलिए इसे हम बोलते हैं ब्लड मून, क्योंकि ब्लड का कलर भी कैसा होता है, रेड होता है। ओके, तो ये तो बात होगी लूनर एक्लिप्स के बारे में, ठीक। अब देखो एक चीज़ और आती है, एक वर्ड आता है सेलिनियन या सेलीहेलियन, इसको भी ज़रा सा कभी-कभी पूछा जाता है। जब आपको दो मून दिखाई देते हैं, वैसे दो मून नहीं दिखाई देते हैं, ये हॉरिजॉन्टल एक्लिप्स कहलाता है, ठीक है। जब सन और एक्लिप्स मून एक साथ देखे जा सकते हैं कुछ जगहों पर अर्थ पर, तो ऐसे टाइम को या इसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, सेलीहेलियन, है ना। ये सनसेट या सनराइज से पहले ऐसी घटना देखी जाती है और ये जो सेलेनियन होता है एक साथ दोनों को देखने की घटना को कहते हैं। टोटल एक्लिप्स होता है, मून भी विजिबल होता है और सन भी विजिबल होता है एक साथ, तो इस तरह की घटना को बोलते हैं। आप इसका चित्र मेरे ऊपर देख सकते हो, ये भी एक कंडीशन है लूनर एक्लिप्स के अंदर आती है, ठीक है। लूनर एक्लिप्स मैंने आपको एक जनरल आइडिया दे दिया है, आप लोगों ने एट नाइन क्लास में एस एस टी में इसे पढ़ा भी होगा, तो अब मुझे इसमें ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं। चलिए मैं यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सुपर मून। सुपर मून क्या होता है? जब मून अपने ओरिजिनल साइज से बाईस चौदह गुना ज़्यादा बड़ा और बाईस गुना ज़्यादा चमकदार होता है, इस साइज को हम बोलते हैं सुपर मून। एंड जैसे सुपरमैन होता है, Superman a man which more superior than a normal man, इसी तरह से super moon a moon which is more superior than a normal moon, तो इसको बोलते हैं सुपर मून। सुपर मून, अब क्या मून क्या बड़ा छोटा होता रहता है? बिल्कुल नहीं, मून बड़ा छोटा नहीं होता है, ठीक है। होता क्या है कि हम अर्थ अपनी ऑर्बिट में सन के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है और इसी तरह से मून भी अर्थ की ऑर्बिट में चारों तरफ चक्कर लगा रहा है एलिप्टिकल फॉर्म में। और एक टाइम ऐसा होता है कि जब मून और अर्थ के बीच की डिस्टेंस मिनिमम और एक बार होता है मून और अर्थ के बीच की डिस्टेंस मैक्सिमम होती है। तो जब मिनिमम होती कोई हमारे पास आता है तो उसकी इमेज बड़ी होती जाती है और जब दूर जाता है तो छोटी होती जाती है। तो वही होता है जब मून सन की ऑर्बिट में घूमता घूमता अर्थ के पास आ जाए तो इस कंडीशन को बोलते हैं पेरीजी। और इस पेरीजी की कंडीशन में हमको मून उसकी ओरिजिनल साइज से ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। इस तरह के मून को हम क्या बोलते हैं? सुपर मून। ठीक है, तो वही सारी कहानी यहाँ पे इंग्लिश में लिखी हुई है, आप इसे चाहो तो पढ़ भी सकते हो, पॉज करके वीडियो को आराम से पढ़ सकते हो। अब देखो, ये देखिए, ये डायग्राम मैं जो बता रहा हूँ, देखो यहाँ पर इस डायग्राम को अगर समझ लोगे तो समझ लो, सब समझ लिया। देखो अर्थ है, अर्थ की चारों तरफ ऑर्बिट में एलिप्टिकल ऑर्बिट है। कैसी ऑर्बिट है? एलिप्टिकल ऑर्बिट में मून क्या कर रहा है? रिवॉल्व कर रहा है। और एक टाइम में इनके बीच की डिस्टेंस मिनिमम देख सकते हो पेरीजी, और दूसरे टाइम पे मिनिमम मैक्सिमम एपोजी। तो इनके बीच की डिस्टेंस मैक्सिमम मिनिमम होती है। जब सन और अर्थ के बीच की, सॉरी मून और अर्थ के बीच की डिस्टेंस मिनिमम होती है, इसे बोलते हैं पेरीजी, ये वाला, ठीक। और जब मैक्सिमम होती है तो ये वाला, आप देख सकते हैं। तो ये दोनों कंडीशन आपके सामने आ गई है, है ना। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया हो। तो पेरीजी और अपेजी क्या होता है? जब डिस्टेंस मिनिमम होती है, जब डिस्टेंस मैक्सिमम होती है, ठीक है। वैसे मैं इसको डिटेल में आज चैप्टर में आप लोग को पढ़ा भी चुका हूँ। अब यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अच्छे से देख लें। देखो, जब सन और अर्थ के बीच की डिस्टेंस कैसी होती है? मिनिमम होती है, तो सुपर मून बनता है पेरीजी कंडीशन में, आप देख सकते हैं। और डिस्टेंस जो होती है 3,56,500 किलोमीटर, और जब यही थोड़ा सा 50,000 किलोमीटर ज़्यादा हो जाती है तो क्या हो जाता है? एपोजी, ठीक है। तो सन और मून की मिनिमम और मैक्सिमम डिस्टेंस से हमारा क्या होता है? सुपर मून और माइक्रो मून बनता है। तो सुपर मून जब मून अपने ओरिजिनल साइज से कितने गुना ज़्यादा बड़ा हो? 14 गुना ज़्यादा बड़ा और 22 गुना ज़्यादा चमकदार होता है, इस तरह के मून को हम क्या बोलते हैं? सुपर मून। अब भैया इससे क्या प्रभाव पड़ रहा है? क्या ये घटना 2 दिन पहले मेरे बनाए हुए वीडियो Cyclone से संबंधित है? क्या ये चीज़, ये जो हमारा गाज की घटना है, ये क्या चक्रवात को प्रभावित करती है? आपके यूपीएससी द्वारा आयोजित या उसके द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए CDS और एनडीए के पेपर में ये पूछा जा सकता है। तो भैया बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करती है, इसको याद रखना, क्योंकि cyclone basically purely generated due to pressure difference. ये प्रेशर डिफरेंस की वजह से बनता है, लो प्रेशर सिस्टम की वजह से बनता है।
लेकिन अगर हम बात करते हैं, ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि इसकी वजह से क्या बनता है, तो इसकी वजह से आपका क्या बनना है, इसकी वजह से आता है टाइड्स, ज्वार भाटे, ठीक है। तो टाइड्स इसकी वजह से ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसे याद रखिएगा, ये घटना किसको प्रभावित करती है, ये टाइड को प्रभावित करती है, ठीक है। ये आपको अपने दिमाग में सेट कर लेना है, इसको ध्यान रखना है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और आ, देखते हैं आज के दिन, आज के दिन ये कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा। भैया देखो नॉर्थ ईस्ट में तो पूरा देखने को मिलेगा मिलेगा, साथ ही साथ वेस्ट बंगाल, उड़ीसा में भी ये देखने को मिलेगा। तो बेसिकली ये इंडिया के ईस्टर्न एरियाज पे ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो ये याद रखिएगा। और वहाँ पर Cyclone से कोई भी इसका रिलेशन नहीं है, लेकिन हाँ टाइड को ये प्रभावित करेगा, क्योंकि याद रखिएगा इसकी वजह से टाइड्स जनरेट होते हैं। टाइड्स, टाइड्स जानते हैं ना, हिंदी में से बोलते हैं ज्वार भाटा, ठीक है। Rise and fall of water due to gravitational pull of sun and moon on earth is known as tide. फिलहाल इसके बारे में हम पूरा डिटेल में बात कर लेंगे, टाइड का वीडियो फिर कभी बना लेंगे। अभी इस छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी, बढ़िया लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना है तो जुड़ लो, सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, सारी चीज़ों की, जितने हम टेस्ट करा रहे हैं, जितनी भी आपके एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें हैं, इंफॉर्मेशन है, सब आपको उसमें मिल जाएगी। तो आप हमारे लिंक में, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दिए हुए ग्रुप में जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हो और व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हो। ओके दोस्तों, तो देखिए इसको ध्यान रखिएगा और अगर आप इस पर थोड़ा सा काम कर लेंगे तो आपको बहुत सारा बेनिफिट मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं। वीडियो कैसा लगा, बढ़िया लगा तो लाइक और शेयर करते जाना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर कर देना, क्योंकि अगर शेयरिंग इज़ केयरिंग पहली चीज़ तो, दूसरी चीज़ आप इसे शेयर करेंगे तो हमें थोड़ा मोटिवेशन ही मिलेगा और वीडियो बनाने का। जैसे हम एक दिन में एक वीडियो बना रहे हैं तो अब एक दिन में दो या तीन वीडियो बनाएंगे सिर्फ आपके शेयर करने की वजह से। क्यों? क्योंकि न्यूटन का तीसरा नियम जब लगता है तभी कुछ मज़ा आता है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।